नश्काल दोस्तों कैसे हैं आप सब होंगे आम शौर कि आप लोग जम बहुत ही अच्छे होंगे आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप affiliate marketing के अंदर success होने के लिए technology का इस्तेमाल करेंगे यानि कि 5 ऐसे wordpress के plugin के बारे मैं बताने वाला हूँ जो वाकि affiliate marketing अगर आप करते हो और आपकी website जो है wordpress की उपर है तो यहाँ भी यह पांच जो plugin आपको बताने जारा हूँ यह बहुत ही भैतरीन plugin है और जो कि आपको बहुत सारी चीजों को बिलकुल सामने result दिखा देंगे और आपको यह पता चलेगा कि कहां पर क्या-क्या चीजे करनी है तो उसके इसाब से आपको definitely अगर आप इन plugins के help से चलेगे तो आपको बहुत ज़दा अच्छे से growth देखने को बलेगा और आपका काम जो है बहुत असान हुजएगा तो आज के इस वीडियो में जो है मैं यही बताने वाला हूँ पांच plugin तो वीडियो को आड़े तक जरूर देखेगा मैं हूं Manjit Singh और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital World by Manjit Singh तो दोस्तो अगर आप मुझे follow करना चाहती है Instagram पे तो आप मुझे Instagram पे follow कर सकते है मेरा ID है Tech Guru Manjit जहां पे हर Saturday को मैं आकर देने वाला हूँ आपको live आप लोगों के सावानों के जवाब So don't miss this opportunity do follow me on Instagram ताकि जो है आपको बिलकुल बहतरीन तरीके से जो है वेबसाइट जब चलती है ना तो वहां पे हर चीजों को ध्यान देना हर छोटी छोटी चीज़ के ओपर ध्यान देना बहुत ही important है यहां पे सबसे पहला जो plugin आपको बताने वाला हूँ बताने वाला हूँ security के लिए दोस्तो security एक बहुत ही चाहे वो हमारी खुद की personal security हो हमारे mobile devices की security हो हमारे data की security हो या हमारी website के security हो तो यह सभी जगे पे security बहुत ही important है क्योंकि अगर जब हम affiliate marketing वाली website की उपर काम करते हैं तो बहुत सारे हमारे competitor भी है क्योंकि सिर्फ आप मैं ही ऐसा affiliate marketing नहीं कर रहा हूँ बहुत लोग कर रहे हैं तो ऐसे में बहुत सारे unauthorized person भी है जो आपकी website के उपर unauthorized packets को बेज के जो आपकी website को बहुत damage कर सकते हैं आपका data loss करवा सकते हैं तो इसलिए यहाँ पर security करना होना हमारी website की बहुत ही important है तो यहाँ पर security के लिए जो plugin मैं आपको बताने हैं आप वो है हमारा यहाँ पर wordfence plus security यह यहाँ पर wordfence plus जो plugin है यह बहुत ही बहतरीन plugin है और free के अंदर आप बहुत आसानी से जो है यहाँ बहुत अच्छे से अप आपको यहाँ पर log भी generate होंगे और कोई unathrised packet आपकी website को hit करता है तो उससे भी आपकी website के security होगी तो यह बहुत ही बहतरीन plugin है आपकी website को secure करने का क्योंकि हम जब मेहनत करते हैं और वही मेहनत अगर कोई उस पर पानी फिर दे तो यह है अमारे लिए बहुत ही बड़ा disadvantage हो वो अपनी जगे पे बिल्कुल सही चीज है वो करना चाहिए लेकिन उसके बापजूद भी हमें जो है backup लेना अपने पास backup होना बहुत ही important है तो यहाँ पे यह जो मैं plugin बताने जारा हूँ second वाला वो है आपका updraft plus तो यह updraft plus क्या करता है कि automatically आप जिसी साब से schedule करोगे daily basis या weekly या two hourly, eight hourly जैसा भी आपका content आप लोग update करते हो अपनी website पे उसी साब से यहाँ पे आप backup जो है set कर सकते हो और यह backup आपका उसी website के उपर नहीं रहेगा आपको सिरफ यहाँ पे configure कर देना है आपका remote device के उपर जो है remote location के उपर automatically जो है आपका backup process कर रिया जाएगा चाहे वो FTP के जरीए हो, Google Plus हो, Dropbox हो या Microsoft का Azure हो इस तरह के बहुत सारे options जो है इसके अंदर दिये गए हैं जिनके जरीए जो है आप अपना backup जो है remote location पे रख सकते हो इनके कहीं पे जहाँ पे आपने hosting करके रखिया वहाँ पे कोई problem हो गई या किसी भी वज़े से XYZ technical issues के वज़े से आपकी website डाउन हो गई, तो आपने जो अभी तक मेनत करी है, मतलब आप बिल्कुल निश्चिन्त हो के जो है अपना काम कर सकते हैं, अपनी website से निश्चिन्त रह सकते हैं, अगर आपको कोई भी technical issue की वज़े से आपकी website crash भी हो गई, तो आपको hardly आदा गंटा लगेगा वापस अपने backup को restore करने के लिए और आपकी website के ओपर जितना content जैसा था, including theme, including your plugins, including your settings, including your database, सारी चीजें as it is आपको वापस मिल जाएंगी, तो ये बहुत ही बैतरीन plugin है, तो इसको भी आप install करें और ये आपके लिए बहुत beneficial होगा, तो दूसरा तीसरा अगर मैं यहाँ प बहुत ही नहीं कि affiliate marketing वाली website हो या कोई other website भी हो, सभी के लिए इस्तेमाल होने वाला ये बहुत ही बहतरीन plugin tool है, बहुत असानी से ये आपको चीजों को बरताता है कि आपका जो article लिख रहे हो या product की जो details डाल रहे हो, वो आपकी SEO यानि कि search engine optimization के हिसाब से जो है, अच्छी हैं, सही हैं, गलत हैं, वहां पे आपको क्या-क्या चीज़े करनी चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए, वो सारी चीज़े जो हैं, यहां पे used SEO automatically, आप अपना काम करते चलोगे, यह automatically आप जो कार लिख रहे हो, type कर रहे हो, तो यह उसको analyze करता जाएगा, और साथी साथ हातो ब पर पूरा details show कर देगा, कि आपकी क्या कमिया है, आपके इस article के अंदर, या इस product की posting के अंदर, जो चीज़े आपको enhance करनी चाहिए, तो दोस्तर यह बहुत ही एक बहतरीन plugin है, SEO के इसाब से, क्योंकि अगर हम article कर रहे हैं, महनत कर रहे हैं, product posting कर रहे हैं, उसकी details अच्छे स डाल रहे हैं, लेकिन अगर वो हमारा Google के number one पे नहीं पहुंचेगा, तो definitely हमारा कहीं न कहीं हमारे लिए problem होगी, हमारे पास traffic नहीं आएगा, और हमें जो है, conversion ratio जो है, वो देखने को नहीं मिलेगा, तो यह plugin आपको यहाँ पे help करेगा, इसके बाद दोस्तों, चौथा plugin की अगर बात करें, तो यहाँ पे आती है बात monitoring की, कि जो चीजे हम डाल रहे हैं, जो products को हम डाल रहे हैं, कौन से कौन हम multiple categories के साथ में काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमें यह जानना है कि कौन सा ऐसा product है, कौन सी ऐसी category है, जो लोग ज़्यादा interested हैं, जिसके अंदर, जिसको जो लोग ज़्यादा खरीद रहे हैं, जिसके उपर ज़्यादा clicks हो रहे हैं, और जिसकी वज़े से आपका revenue हाइक हो रहा है, तो दोस्तों यहाँ पर यह चीजे जानना बहुत important है, हो सकता है हमारी website के अंदर 1000 product हो, 500 product हो, 200 product हो, वो depend करता है कि हमने कितने डाल के रखे हैं, लेकिन उन product में से कौन से ऐसे product हैं, जो की आपके popular हैं, जिनकी वज़े से आपके revenue और ज़्यादा बढ़ सकता है, तो दोस्तों ऐसे में अगर कोई ऐसा plugin जो आपको automatically analyze करके आपको result दिखा दे कि हाँ, यह चीज़ आपकी काफी ज़्यादा upselling में है, तो आप उसके उपर उसी category के अंदर, उसी category के product को आप और ज़्यादा post करके अपनी revenue जो है, और ज़्यादा increase कर सकते हो, तो दोस्तों यहाँ पी जो मैं plugin बताने जा रहा हूँ, that is called pretty, pretty एक ऐसा plugin है, जो की आपकी जितनी भी postings है, जितने products हैं, उन सभी के उपर monitoring करता है, monitoring करके आपको सारी ची जो है, वो increase कर सकते हैं, दोस्तों यहाँ पे पांचवा जो आज का last but not the least, यहाँ पे जो plugin है, यह है हमारा Google Analytical, यह Google Analytical basically दोस्तों हमें यह जानने में help करता है, कि हमारा जो target है, हमारा जो maximum traffic है, वो किस country से आ रहा है, किस article के उपर आ रहा है, कौन से page के उपर आ रहा है, तो कौन से section पे उपर, कौन से page के उपर, लोग कितना ज़ादा देर time spent कर रहे है, बहुत सारी details जो है हमें, यहाँ पे Google Analytical tool से मिलती है, इस plugin से मिलती है, तो यह plugin के लिए आपको अलग से Google के अंदर जाके, जो है, लौग इन करके चेक करने के जूरत रही है, यह अगर आप plugin अ उतना ज़ादा आपको अच्छे से समझ पाएंगे, और उस चीज़ को समझ के अगर आप काम करोगे, तो definitely affiliate marketing के अंदर जो है, काफी ज़ादा आपको success देखने को मिलेगी, क्योंकि वहाँ पे क्या चीज़े लोगों को पसंद आ रही है, क्या कौन से चीज़ पे, कौन सा ऐ इसा आर्टिकल है, वहाँ पे अपनी क्या लिखा है, यह लोग उस पे ज़दा स्पेंड करें है ताइम, तो वो चीज़ें आपको यहाँ पर पता चलेंगी, तो यह पांच ऐसे WordPress के plugin हैं, जो की affiliate marketing के साब से जो है, वाकी बहुत ही useful है, अगर आप इनका इस्तेवाल करते हो तो definitely आपके जो revenue के अंदर और आपकी website के traffic के अंदर और आपका जो SEO friendly article लिखने के लिए, जो है product posting के लिए आपको काफी help मिलेगी, और अगर आप इन पांचों का इस्तेवाल करते हैं, तो आपकी security भी बढ़ जाएगी, आपका backup auto हो जाएगा, आपका SEO friendly बनेगा, सारे articles SEO friendly बन जाएगे और आपका जो है आपर monitoring होगी, आप जो है अच्छे से अपना traffic को analyze कर पाएंगे, कि कौन सी category ऐसी है, कौन सा ऐसा page है, कौन सी ऐसी age है, कौन से ऐसी age की demography जिसको बोलते हैं, कि कौन से ऐसी age का जो target कर रहा है, जो हमें सबसे ज़्यादा revenue generate करने में help कर रहा है तो उसके हिसाब से अपना content जो है आप modification कर सकते हो, so I'm sure ये 5 plugin जो है आपको काफी अच्छे लगे होंगे, अब अगर आप चाहते हैं कि मैं आप लोगों को ये सारे plugins को install करके, क्या-क्या settings करनी होती हैं, वो सारी details पता हूँ, तो do let me know in the comment section, और अगर आपको ये video अच्छा लगा होगा, like, share तो definitely कर देजेगा, लेकिन अगर आप नहीं है मेरे channel पे, तो जल्दी से नीचे side पे subscribe का button उसको दवा के subscribe कर दीजे, साथी साथ बेल गाइकन दबादी ताकि आने वाले video को notification आपको मिल पाए, so आज के इस video के लिए दोस्तों इतना ही, अगला video आने तक safe र झाले के साथ और सो देजेगा झाले में बेल आने है का झाले के लिए देगा, तो जबादी पेला आने ही।